लोकतंत्र लोगों का शासन कहा जाता है और यही कारण है कि लोगों के इस शासन में जहां फैसले लोग करते हैं कि सरकार कौन बनाएगा, किसकी सरकार होगी, किसे जिताना है, किसे हराना है, ये फैसला सब कुछ जनता करती है। इसी के कारण आपने देखा होगा कि कभी-कभी बिना संख्या बल के भी कोई सत्ता में काबिज हो जाता है। ऐसे कई उदाहरण इस देश ने दिए हैं। कई राज्यों में आपने देखा होगा कि चार पांच विधायकों के बावजूद सत्ता में और सत्ता के शीर्ष पर बैठने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है ऐसे दलों को। इस बात की अब Bihar में भी कहीं ना कहीं चर्चा शुरू हो गई है। मुकेश सहनी, जिनके पास अब न तो विधानसभा में कोई विधायक हैं, एकमात्र वो एमएलसी हैं और उसके बावजूद वो नीतीश सरकार में मंत्री हैं। भारतीय जनता पार्टी लगातार नैतिकता की दुहाई दे रही है और नैतिकता के आधार पर उनसे इस्तीफा मांग रही है। हालांकि नैतिकता की बात भारतीय जनता पार्टी कर रही है तो निश्चित रूप से विपक्ष और सत्ता में भी बैठे कई लोग भीतर ही भीतर हंस रहे हैं, क्योंकि नैतिकता की बात जहां होती है वहां भारतीय जनता पार्टी पिछड़ जाती है। नैतिकता की बात अब नीतीश कुमार के लिए भी थोड़ी अलग हो गई है। इन सारे सवालों का जवाब आपको इससे मिल जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी ने कब और किस समय मुकेश सहनी के तीनों विधायकों को अपने पाले में कर लिया। ये काम तो पहले भी किया जा सकता था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी वक्त का इंतजार कर रही थी, समय का इंतजार कर रही थी और पांच राज्यों में चुनाव के परिणाम का इंतजार बेसब्री से हो रहा था। हालांकि इससे पहले भी आपने सुना होगा कि वीआईपी के विधायकों से कई तरह की चर्चाएं और बातें कही जा रही थी। कहा यह जा रहा था कि वो एनडीए के हिस्सा हैं और भारतीय जनता पार्टी से अलग नहीं हैं। अब एक बार फिर से मुकेश सहनी के मंत्री बने रहने पर सवाल खड़े हो रहे हैं और इसको लेकर के छटपटाहट भारतीय जनता पार्टी की देखी जा सकती है। भारतीय जनता पार्टी के भरे सदन में विधायकों के बावजूद जब मुकेश सहनी अपने मंत्रालय की चर्चा करते हैं तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के लिए ये कहीं भी सकारात्मक तो नहीं होगा। लगातार भारतीय जनता पार्टी के कई विधायकों और कई नेताओं ने मुकेश सहनी को नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देने और मंत्रिमंडल से बाहर होने की बात कही है, लेकिन मुकेश सहनी भी अपनी राजनीतिक जो यात्रा है उसमें कई ऐसे मील के पत्थर साबित हुए हैं और उन्होंने कई ऐसे हर्डल पार किया है। एक बार फिर से मुकेश सहनी ने स्पष्ट कर दिया है कि वो मंत्रिमंडल से बाहर नहीं होने वाले हैं, क्योंकि मंत्रिमंडल के मुखिया नीतीश कुमार है और नीतीश कुमार को अधिकार है कि वो मंत्रिमंडल में उन्हें रखेंगे कि बाहर करेंगे। इन सारी बातों के बीच आपको बता दें कि संजय जायसवाल लगातार अपने साथी जो उनके साथ सरकार का हिस्सा हैं उनसे मुलाकात कर रहे हैं। प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने मुकेश सहनी को तत्काल अपना पद छोड़ने की नैतिकता के आधार पर नसीहत दी थी। उसके बाद वो लगातार कहीं ना कहीं लोगों से मुलाकात कर रहे हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ने जिस तरह से हमने आपको पहली खबर में बताया था कि मुकेश सहनी से ले जुड़ी हुई बातों को लेकर के ही, क्योंकि इतने दिनों तक वो एक बार भी अलग से मिलने के लिए नहीं गए जीतन राम मांझी के यहाँ, जबकि मुकेश सहनी के विधायकों के अलग होने, मुकेश सहनी के मंत्रिमंडल में बने रहने के बाद वो जा कर के मिले हैं जीतन राम मांझी से। उसके बाद तारकिशोर प्रसाद से भी उनकी मुलाकात हुई है, जो Bihar सरकार में उप मुख्यमंत्री हैं। इसके साथ ही उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष से भी मुलाकात की, विजय कुमार चौधरी से। और इन सारी बातों को, मुलाकातों को देख करके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस तरह से चार राज्यों में चुनाव परिणाम आने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने एक्ट एक्ट किया और मुकेश सहनी को बिना विधायक का पार्टी बना दिया, वहीं अब बोचहा चुनाव जो है भारतीय जनता पार्टी के लिए गले का फांस बना हुआ है। त्रिकोणीय मुकाबले में मुकेश सहनी की उपस्थिति से इनकार आप नहीं कर सकते हैं। वहाँ निषाद समाज का अच्छा खासा वोट है और जैसा कि Bharat Live ने आपको दिखाया भी कि निषाद समाज मुकेश सहनी के साथ खड़ा है। ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी नहीं चाहती है कि कोई ऐसी बात हो जाए जिससे कि बोचहा सीट उसके हाथ से निकल जाए, क्योंकि ये सीट एनडीए की थी और बहुत तेज़ी से इस पर मुकेश सहनी के साथ साथ राष्ट्रीय जनता दल भी लगातार अपने जीत का दावा कर रहा है। अब देखने वाली बात होगी कि क्या मुकेश सहनी को भारतीय जनता पार्टी मंत्रिमंडल से बाहर करने का समय निर्धारित कर चुकी है। क्या वो समय 16 तारीख को जब चुनाव परिणाम आएंगे उसके बाद का होगा? निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी उस वक्त का इंतजार कर रही है और वक्त के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी बहुत कुछ करती है। जहां एक तरफ उसने पांच राज्यों के चुनाव परिणाम आने के बाद सरकार बनाने के दौरान ही कई राज्यों में सरकार बनाने, चार राज्यों में सरकार उसकी बनी और उसके बाद मुकेश सहनी के पार्टी के तीनों विधायकों को अपने पाले में, अपने दल में शामिल करा लिया। वहीं अब मुकेश सहनी का बोचहा चुनाव के बाद भविष्य तय होगा और उनके राजनीतिक भविष्य और मंत्रिमंडल में बने रहने का फैसला किया जाएगा। इसी सबको लेकर के भारतीय जनता पार्टी डर रही है और अपने साथियों से मुलाकात भी कर रही है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी हैं।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।